नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे एक छः वायर वाले मिक्सर ग्राइंडर का वायरिंग कनेक्शन वायरिंग डायग्राम की मदद से। तो दोस्तों इसके आगे वाले वीडियो में हमने छः वायर वाले मिक्सर ग्राइंडर का वायरिंग कनेक्शन वो प्रैक्टिकली दिखाया है। तो दोस्तों वो वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी हुई है, वहाँ जाकर आप वीडियो को देख सकते हो।
तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम जो छः वायर वाला मिक्सर ग्राइंडर आता है, जिसकी दोस्तों दो फील्ड कॉइल के अंदर से टोटल छः वायर निकाले जाते हैं, उसका दोस्तों वायरिंग कनेक्शन और वायरिंग डायग्राम की मदद से एकदम सरल तरीके से जानेंगे। तो दोस्तों मिक्सर ग्राइंडर की मोटर के अंदर दो फील्ड कॉइल और बीच में एक आर्मेचर होता है। तो दोस्तों छः वायर वाला मिक्सर ग्राइंडर आता है, उसमें दोस्तों एक फील्ड कॉइल को बिना टैपिंग के बनाया जाता है। तो दोस्तों एक कॉइल के अंदर से टोटल दो सिरे निकलते हैं और उसके बाद दोस्तों दूसरी जो फील्ड कॉइल आती है उसमें से दोस्तों टैपिंग वायर निकाले जाते हैं स्पीड के लिए। तो दोस्तों जो दूसरी फील्ड कॉइल आती है उसमें दो टैपिंग के वायर और एक इनर और एक आउटर कॉइल का, इस तरह से टोटल चार वायर निकलते हैं। तो दोस्तों टोटल दो फील्ड कॉइल में से छः वायर बाहर निकलते हैं। तो दोस्तों मिक्सर की मोटर के दो फील्ड कॉइल के अंदर से टोटल छः lead wire निकलते हैं। वो छः lead wire का rotary switch, overload switch और सप्लाई के वायर के साथ में किस तरह से कनेक्शन करना है वो दोस्तों आज हम इस वीडियो में डायग्राम की मदद से जानेंगे। तो अब देखिए दोस्तों जो मिक्सर ग्राइंडर की दो फील्ड कॉइल है, दो फील्ड कॉइल में से हमें जो बिना टैपिंग वाली फील्ड कॉइल है वहाँ से वायरिंग करना स्टार्ट करना है। तो दोस्तों ये फील्ड कॉइल के अंदर से एक इनर और एक आउटर, इस तरह से दो वायर बाहर निकलते हैं।
तो दोस्तों ये दो वायर में हमें एक वायर को किसी भी एक कार्बन ब्रश के साथ में जोड़ देना है और दोस्तों एक वायर को दोस्तों हमें कॉमन वायर बना लेना है।
तो दोस्तों हम कार्बन ब्रश के साथ में जोड़ने के लिए अगर ये वायर को लेते तो दोस्तों ये वायर को हमें जो क्रॉस में कार्बन ब्रश का सॉकेट है उसके साथ में ये वायर को जोड़ना है। और अगर दोस्तों हम ये वायर को लेते तो दोस्तों ये वायर को उसके क्रॉस वाले जो कार्बन ब्रश का सॉकेट है उसके साथ में इसको जोड़ना है। तो दोस्तों हम जो कॉइल का जो ये स्टार्ट वाला वायर है उसको लेते हैं और दोस्तों ये वायर को जो एंड वाला वायर उसके सामने वाला कार्बन ब्रश का सॉकेट है उसके साथ में क्रॉस में जोड़ देते हैं। तो देखिए दोस्तों इस तरह से जो बिना टैपिंग वाली फील्ड कॉइल है उसका एक वायर है वो कार्बन ब्रश के साथ में क्रॉस में जुड़ेगा। और दोस्तों एक वायर को कार्बन ब्रश के साथ में जोड़ लेने के बाद जो कॉइल का दूसरा वायर बचता है वो वायर को हमें मिक्सर ग्राइंडर का कॉमन वायर बना लेना है। और दोस्तों ये कॉमन वायर को हमें जो मिक्सर ग्राइंडर की ओवरलोड स्विच आती है उसमें जो दो टर्मिनल आते हैं दो टर्मिनल में से कोई भी एक टर्मिनल के साथ में जोड़ देना है। तो देखिए दोस्तों इस तरह से मिक्सर ग्राइंडर का जो हमने कॉमन वायर बनाया कॉमन वायर को ओवरलोड स्विच के एक टर्मिनल के साथ में जोड़ देना है। और दोस्तों कॉइल का दूसरा वायर था वो कार्बन ब्रश के साथ में जुड़ जाता है। और दोस्तों इस तरह से एक कॉइल का कनेक्शन करने के बाद अब हमें दोस्तों जो टैपिंग वाली फील्ड कॉइल है वो फील्ड कॉइल का कनेक्शन करना है।
तो दोस्तों हमें टैपिंग वाली कॉइल के अंदर जो टैपिंग वाले वायर निकाले जाते हैं उसके जो दूसरी साइड में खाली कॉइल के अंदर से जो एक वायर निकलता है वो वायर को कार्बन ब्रश के साथ में जोड़ना है।
तो दोस्तों टैपिंग वाली कॉइल के ये वाले वायर को हमें जो आर्मेचर है वो आर्मेचर का कार्बन ब्रश का सॉकेट है उसमें दोस्तों क्रॉस में जोड़ देना है।
तो देखिए दोस्तों, इस तरह से वायर को कार्बन ब्रश के सॉकेट के साथ में जोड़ लेने के बाद जो दोनों field coil है, दोनों field coil के एक एक वायर आर्मेचर के साथ में क्रॉस में जुड़ जाते हैं। तो अब दोस्तों जो टैपिंग वाली कॉइल है उसका एक वायर जो कार्बन ब्रश का सॉकेट है उसके साथ में जोड़ लेने के बाद अब दोस्तों जो टैपिंग वाली कॉइल है उसके अंदर टोटल तीन lead wire बच जाते हैं। दोस्तों ये तीन वायर है, वो तीन वायर स्पीड के वायर है। तो दोस्तों ये तीन वायर का कनेक्शन rotary switch के एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर वाले टर्मिनल के साथ में करना है। तो दोस्तों ये तीन वायर के अंदर हाई, लो, मीडियम स्पीड का वायर कौन सा है वो दोस्तों कंफर्म ना हो तो दोस्तों हमें मल्टीमीटर की मदद से रेजिस्टेंस चेक करके कंफर्म कर लेना है। तो दोस्तों टैपिंग वाली कॉइल का जो इनर वायर है, इनर वायर हमारे mixer grinder की स्पीड का एक नंबर का वायर होगा, जिसमें दोस्तों हमें स्पीड सबसे कम मिलेगी। और दोस्तों मल्टीमीटर से जो मिक्सर का कॉमन वायर है उसे दोस्तों ये वायर में चेक करने पर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा दिखाएगा। और दोस्तों जो ये टैपिंग कॉइल का जो पहला टैपिंग वायर निकाला जाता है उसमें दोस्तों हमें मीडियम स्पीड मिलती है, जो दोस्तों mixer grinder की स्पीड का दो नंबर का वायर होगा। और लास्ट में दोस्तों जो mixer grinder की जो टैपिंग वाली कॉइल है उसमें जो दूसरा टैपिंग निकाला जाता है वो दोस्तों mixer grinder की स्पीड का तीन नंबर वाला वायर होगा। और दोस्तों ये वायर के अंदर हमें mixer grinder की स्पीड है वो स्पीड सबसे ज़्यादा मिलेगी। तो देखिए दोस्तों इस तरह से जो mixer grinder की दो field coil के अंदर से टोटल छः वायर निकलते हैं, वो छः वायर का rotary switch और कार्बन ब्रश के साथ में इस तरह से कनेक्शन किया जाता है। और दोस्तों इस तरह से दो फील्ड के छः वायर का कार्बन ब्रश, ओवरलोड स्विच और जो rotary switch है उसके साथ में कनेक्शन कर लेने के बाद अब हमें लास्ट में दोस्तों जो सप्लाई केबल आता है, सप्लाई केबल के दो वायरों का कनेक्शन करना होता है। तो दोस्तों जो सप्लाई के दो वायर आते हैं वो दो वायर में से दोस्तों एक फेज़ वायर है, वो फेज़ वायर को हमें जो rotary switch का कॉमन टर्मिनल बाकी बच जाए उसके साथ में जोड़ लेना है। और दोस्तों सप्लाई का जो दूसरा वायर जो न्यूट्रल वायर बच जाता है वो वायर को हमें जो ओवरलोड स्विच का एक पॉइंट जो बाकी बचा था वो एक बाकी पॉइंट के साथ में जोड़ देना है। और दोस्तों लास्ट में जो mixer grinder के अंदर इंडिकेटर लाइट लगाई जाती है वो लाइट का सप्लाई में दोस्तों देखिए एक वायर को जो स्विच का कॉमन टर्मिनल है वहाँ से दे देना है और दोस्तों एक वायर को जो ओवरलोड स्विच का एक टर्मिनल है वहाँ से सप्लाई देना है। तो दोस्तों इस तरह से जो इंडिकेटर लाइट है उसको दोस्तों सप्लाई मिल जाता है और दोस्तों सप्लाई देने पर लाइट है वो लाइट ऑन होती है। तो दोस्तों इस तरह से जो mixer grinder की दो field coil के अंदर से छः वायर निकाले जाते हैं वो छः वायर का कार्बन ब्रश, rotary switch और ओवरलोड स्विच और supply wire के साथ में इस तरह से कनेक्शन किया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो जरूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और दोस्तों आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe जरूर कर देना।